दूसरों के घर हम कितनी बार जाते हैं और लगता है यार कितना साफ़ घर है इनका, कितनी अच्छी पॉजिटिव वाइब्स हैं इनकी, घर कितना एरी लग रहा है, यहाँ पे रहने का मन कर रहा है। ऐसा फील होता है ना? ऐसा क्यों फील होता है और ऐसा आपको अपने घर में क्यों नहीं फील होता है? आज मैं उसके रीजंस बताने जा रही हूँ। भाई आज मैं आपके साथ Decluttering के ब्रह्मास्त्र शेयर करने जा रही हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं रति स्वागत करती हूँ आपका home tweak चैनल पर, जहाँ हम बात करते हैं घर और kitchen से रिलेटेड कुछ ऐसे tips and tricks home tweaks की जो हमारा रोज़मर्रा का काम आसान करते हैं। आगे और जानने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आज के टॉपिक से रिलेटेड आप क्या अपने घर में अपनाते हैं। भाई फेस्टिव सीजन तो आ ही गया है, सबने अपने घर की सफाइयाँ शुरू कर दी होंगी और नहीं भी कर रहे हो तो आने वाले टाइम में शुरू कर ही दोगे, दिवाली तो आने ही वाली है। मोस्टली सबके घर की सफाइयाँ और डेकोरेशन गणेश चतुर्थी तक हो जाता है because that is the starting of festivals. घर की Decluttering होता क्या है भाई? Decluttering डजेंट मीन कि हमने ऊपर से सफाइयाँ कर दी या छोटे मोटे काम कर दिए, आज ये स्टैंड साफ कर दिया या आज हमने kitchen का एक कबर्ड साफ कर दिया, घर का सोफ़ा डस्ट कर दिया या फिर घर का टीवी कैबिनेट डस्ट कर दिया। This is not decluttering. मुझे आज घर में Decluttering करते हुए तीन साल हो चुके हैं और मेरा अभी भी ये प्रोसेस इन कॉन्टिन्यूएशन है। Decluttering is a gradual process. सच्ची मैं आपके साथ ब्रह्मास्त्र शेयर करने जा रही हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में अपने एक्सपीरियंसेस से सीखा है। इस दिवाली पे अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में पॉजिटिव वाइब्स आएँ, वाइब्रेशंस आएँ, लक्ष्मी जी एक्चुअली आपके घर में कदम रखें, तो भाई शुरू कीजिए Decluttering का प्रोसेस और देखिए आप खुद अपने घर में और अपने में, अपने परिवार में चेंजेस नोटिस करेंगे। अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। Decluttering का नाम सुनते ही सबसे पहले दिमाग में आता है भाई Decluttering कहाँ से शुरू करें, कैसे शुरू करें और भाई Declutter करना क्या है। सबसे मेन चीज़ Declutter हमने घर में से निकालना क्या है। चीज़ें हम बार बार घर में ख़रीद के लेके आते रहते हैं, कभी हम फर्नीचर लेके आ रहे हैं, कभी हम डेकोरेशन के आइटम्स लेके आ रहे हैं, कपड़े लेके आ रहे हैं, जूते लेके आ रहे हैं, कितनी चीज़ें टाइप की लेके आ रहे हैं, बट घर में स्पेस उतना ही है और वो स्पेस भरता जाता है, चीज़ें और उस पर पाइलअप होती जाती है और एट the end एक ओवरवेलमिंग फीलिंग आ जाती है, भाई मेरा घर तो कितना भरा हुआ है, मेरे पास जगह ही नहीं है सामान रखने की, घर बड़ा लेना पड़ेगा। This is not possible भाई, रेट जो रियल एस्टेट के हैं वो आसमान ही छू रहे हैं। अगर आप होम मेकर हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो, आपने अपनी लाइफ आसान बनानी है, decluttering is the key एक बारी आपने अपना इमोशनल कनेक्ट इनटैंजिबल चीज़ों से डिसकनेक्ट कर दिया ना, भाई आपकी लाइफ आसान हो जाएगी। लाइफ आसान क्या, आप बोलोगे I can do anything now, I can conquer the world, it is like that. आपने Decluttering अगर स्टार्ट करनी है, आप एक बारी में नहीं कर सकते हो, it's a years and years of process. Start करना चाहते हो तो मैं आपको कुछ टिप्स दे रही हूँ कैसे स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहले अपने इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस चेक करो, आपके पास इलेक्ट्रिक का क्या-क्या सामान पड़ा है। हमारे पास घर में फ़ोन्स होते हैं, प्रिंटर्स होते हैं, डीवीडी प्लेयर्स होते हैं, सीडी प्लेयर्स होते हैं, स्टीरियो सिस्टम्स होते हैं जो हमारे एजेस ओल्ड पड़े होते हैं, कभी ठीक करके उनको चलाएंगे। आपको पता है जब बंद इलेक्ट्रॉनिक आपके घर में रहता है, सबसे पहले वो फाइनेंशियल इश्यूज़ लेके आता है, हेल्थ प्रॉब्लम्स लेके आता है और आपके घर में कलेश भी बढ़ता है, आर्ग्यूमेंट्स ज़्यादा बढ़ने लग जाती हैं। इलेक्ट्रिकल वेस्ट इज़ समथिंग जो हमारे घर में से सबसे पहले बाहर जाना चाहिए। आपके घर में एक्स्ट्रा वायर्स पड़ी हैं जो कि गुच्छा गुच्छा होके सारी जगह पड़ी हुई हैं। आपने कभी डीवीडी प्लेयर्स की वायर्स हैं, कहीं पे आपके पास स्टीरियो सिस्टम की वायर्स हैं, टीवी की वायर्स हैं। टीवी आपके पास ऊपर पड़े हैं, छोटे बॉक्स टीवी या फिर छोटे एलसीडी टीवीज़, यार वो चलते तो हैं बट हमने रखा हुआ है, कभी यूज़ करेंगे, कभी काम आ जाएगा। वो जो कभी की चीज़ है ना, लॉकडाउन में अगर आपने वो दो साल में यूज़ नहीं करी, then it does not deserve and should not hold a place in your house. सबसे बड़ी चीज़, अगर आपने लॉकडाउन के दो सालों में कोई चीज़ नहीं यूज़ करी है, चाहे वो कपड़ा हो, क्रॉकरी हो, कुकिंग यूटेंसिल्स हो, या फिर आपका फर्नीचर हो, या फिर आपके इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस हो, दो साल में अगर वो लॉकडाउन में यूज़ नहीं हुई है ना, chances are very very slightest कि आप वो आगे लाइफ में यूज़ करने वाले हो, बिकॉज लॉकडाउन में तो हम ट्वेंटी फोर सेवन घर पे बंद थे, राइट? तब नहीं यूज़ हुई तो फिर कब यूज़ होएंगी। First go through your electrical clutter. Phones अगर आपने निकालने हैं उनको सबसे पहले फैक्ट्री रीसेट कीजिए। आपके पास सीडीज़ हैं, सीडीज़ चेक कीजिए अगर चल रही हैं, नहीं चल रही हैं। सीडीज़ चल रही हैं, आप उनको घर पे नहीं रखना चाहते हैं, उनका डेटा आप हार्ड डिस्क एस एस डीज़ में ट्रांसफ़र कीजिए। आजकल सभी के पास होती हैं एस एस डीज़, तो यार लाइफ लॉन्ग चलती हैं, सेवेंटी एट्टी ईयर्स की उनकी लाइफ होती है। आपकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, उस एस एस डी की लाइफ ख़त्म नहीं होगी। सो इट्स लाइक दैट. ये तो आप अपनी एक हेरिटेज भी पास ऑन करके जा सकते हो। So S S Ds are like that. Invest करना है तो एस एस डीज़ में करो। मैंने अभी दूसरी अपनी एस एस डी ऑर्डर करी है टू टेराबाइट की सैमसंग की। सो अगर आपको वो चाहिए तो आप उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। एक्सपेंसिव है बट यार वो करप्ट नहीं होगी। एस एस डी के करप्ट होने के chances almost equivalent to nil ही होता है। अपनी चीज़ें उसमें स्टोर करके रखिए। पिक्चर्स का क्लटर अपने घर में से निकालिए। पिक्चर्स अगर आपके पास हैं तो यार आप उनको अपने एस एस डीज़ में अगेन फोल्डर बना के सेव कर लीजिए। पिक्चर को क्लिक कीजिए या पिक्चर का अगर आपके पास है तो उसको कन्वर्ट करवा के आप उसको एस एस डीज़ में सेव कीजिए और वो जो आपका पाइलअप है ना पूरा फ़ोटो एल्बम्स का, वो निकालिए बाहर। नेक्स्ट आता है हमारे कपड़े। भाई हमारे कपड़ों के साथ तो ऐसा इमोशनल कनेक्ट होता है, ये मेरे बच्चे के कपड़े हैं, ये मेरी मम्मी ने दिया था, ये मुझे शादी के टाइम मिला था, ये मुझे अपनी दाजवरी में मिला था, ये मुझे मेरे हस्बैंड ने फर्स्ट उसमें एनिवर्सरी पे दिया है। ओ माय गॉड, इतना इमोशनल कनेक्ट होता है हमारा हमारे कपड़ों के साथ कि मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर सकती हूँ। I have gone through this, तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। सबसे पहली चीज़ अगर आप इस वक्त जो कर सकते हो, अगर आप अपने घर में कोई भी नया कपड़ा लाने वाले हो इस फेस्टिवल के लिए, दो कपड़े खरीदने वाले हो तो चार कपड़े आपने अपने वार्डरोब में से निकालने हैं अगर आपने अपना Decluttering का प्रोसेस स्टार्ट करना है तो। कबर्ड, सो स्टोरेज कबर्ड्स होते हैं, सो उनको जाके, सॉरी मैं नाम भूल गई हूँ, उनको जाके चेक करो भाई, उनमें तो ऐसे सदियों सदियों का सामान भरा हुआ होगा ना, आप खुद हैरान हो जाओगे। आप अगर जॉइंट फैमिली में हो, अपनी मदर इन लॉ के साथ रह रहे हो, तो अपनी मदर इन लॉ को भी वहाँ पे साथ में बिठाओ और वो जो ऊपर वाली चीज़ें हैं ना वो सब नीचे उतार के भाई उनसे पूछो, देखो मम्मी इनके साथ इमोशनल कनेक्ट मत रखना, ये अगर यूज़ होनी है तो रखो, नहीं होनी है तो भाई इसको बाहर निकालो, ओ एल एक्स पे बेच दो। अगर चीज़ चल रही है बहुत मिनिमल प्राइस में निकलेगी, आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, सौ, दो सौ, पाँच सौ में चीज़ आपकी निकलेगी, बट निकल जाएगी अगर वो चल रही है, अच्छी कंडीशन में है। ये नहीं कि किसी को आप चपत लगा रहे हो या बंद चीज़ हमने बेच दी। कपड़ों के साथ अपने लिनन्स, चदरें, ब्लैंकेट, कुशन्स, पिल्लो कवर्स, पता नहीं यार क्या भर भर के होता है, कर्टन्स होते हैं, कभी सदियों से यूज़ नहीं करे हुए हैं बट वो पड़े हुए हैं, ठीक है। अगर आपने उनका कोई डी आई वाई नहीं करना, आपको कोई इंटरेस्ट नहीं है डी आई वाई में, भाई उनको निकाल के अपनी मेड को दे दो, नीचे गार्ड से पूछ लो, उनके किसी के काम आ जाएंगी। दरियाँ हैं, कारपेट हैं, सब कुछ निकाल के आप उनको दे दीजिए, आपको दुआएं भी मिलेंगी, आपका घर भी खाली होगा, आपके घर में स्पेस भी बनेगी और जो चीज़ आप यूज़ नहीं कर रहे हैं वो किसी के काम आ जाएगी। सो, इस तरीके से कीजिए। <laughs> अपनी मदर इन लॉ को समझाइए, ठीक है टाइम चेंज हो चुका है भाई, घर की स्पेस हमारे पास लिमिटेड ही है, अगर चीज़ें और लेके आनी है तो घर में जगह भी बनानी पड़ेगी उनके लिए, बट जो आप जगह बना रहे हो उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको दोबारा से भर दो, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपने। चीज़ उतनी ही लेके आओ जितनी कि आप संभाल सकते हो और जो आपके यूज़ में आएगी। एक्स्ट्रा स्पेंडिंग करके, एक्स्ट्रा चीज़ें खरीद के और फिर उसको क्लटर करके दोबारा से आप उसको निकालोगे, फेंकोगे, कोई फ़ायदा नहीं है, आप अपनी मनी वेस्ट कर रहे हो। नेक्स्ट चीज़ जो आपने करनी है इज़ शूज़। शूज़ तो हम सबके पास भर भर के होते हैं भाई, मार्केट जाते हैं, पांच जोड़ी उठा के ले आते हैं स्ट्रीट शॉपिंग करके कि भाई ये चप्पल अच्छी लग रही है, ये बच्चे की चप्पल अच्छी लग रही है, ये हस्बैंड की अच्छी लग रही है, चलो उठा के ले आते हैं। पांच जोड़ी, और उसमें से आपने घर में से निकाला क्या? कुछ भी नहीं। जो आपके पास एग्जिस्टिंग शूज़ थे क्या आपने उसमें से कुछ निकाला? नहीं निकाला। पांच जोड़ी लेके आ रहे हो तो कम से कम भी सात आठ जोड़ी आपको घर में से जूते निकालने चाहिए बाहर।
सो, सबसे पहले आप क्या करो कि भाई अगर आपको ज़रूरत है तभी चीज़ लो। नीड और वांट ये दोनों चीज़ें एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपको डिफरेंस करना ज़रूरी है अगर आप Decluttering प्रोसेस में जा रहे हो। नीड इज़ कि भाई इसके बिना काम चलने ही नहीं वाला। वांट इज़ कि भाई ये मुझे चाहिए, ये मेरी चाहत है, मैं इसको लेना चाहूँगी। बट वो चाहूँगी is that important और नॉट, वो जो डेफिनेशन है, वो जो इंटेंसिटी है वो आपको सेट करनी है। मैं हमेशा नीड की तरफ जाती हूँ, अगर ये मेरी नीड है तो मैं उसको करती हूँ, नहीं है तो मैं वांट तो देखती नहीं हूँ भाई, ये वांट तो मेरे लिए एग्जिस्ट ही नहीं करता, मैं हमेशा नीड ही देखती हूँ। आप मानोगे नहीं, मैंने अपने घर में से कितनी चीज़ें निकाली। आज मेरे घर में एक पॉइंट आ गया था मेरे घर में जहाँ मुझे लग रहा था यार ये घर फुल हो चुका है, कैपेसिटी इसकी फुल हो चुकी है and I don't have space. ना मेरे पास कबर्ड्स में स्पेस था, ना मेरे पास ओवरहेड स्टोरेज में स्पेस था, ना मेरे पास kitchen में स्पेस था, ना मेरे पास स्टोर में स्पेस था। I was like overwhelmed with the feeling यार ये मेरे साथ हुआ क्या है, घर में दो जने और इतना बड़े घर को एकदम से फुल कर देना इज़ लाइक समथिंग जो कि बहुत ज़्यादा एक टेंशन वाली चीज़ है। मैंने स्टार्ट किया Decluttering का प्रोसेस, आज थर्ड ईयर है एंड my घर हैज़ रियली, आई मीन मैं बोलूँगी मैं अपना आधा घर अभी तक खाली कर चुकी हूँ और मुझे और करना है। Now I know कि भाई मुझे और क्या-क्या चीज़ें मेरे काम में नहीं आ रही है। मैंने अपने घर में से कुकवेयर्स निकाले हैं जो कि मेरे काम में नहीं थे, बस मैंने लिए हुए थे। मैंने अपने घर में से बेड शीट्स निकाली हैं, कपड़े निकाले हैं जो कि बस वो होता है ना कि कभी कोई गेस्ट आएगा तो काम आएंगी चीज़ें, कभी कोई आएगा या कभी कोई ओकेजन होगा तो वो चीज़ पहनी जाएगी। अब मैं वो कभी पे नहीं जाती हूँ, नहीं चीज़ यूज़ हो रही है निकाल दो। इस टाइप की मैंने चीज़ें करी हैं। सो उस तरीके से करते करते आज मेरा घर तीन साल में I am so grateful, मैं मिनिमलिज्म की तरफ बढ़ चुकी हूँ। अभी मैं मिनिमलिस्ट नहीं हूँ बट मैं बढ़ चुकी हूँ। I am very proud. <laughs> और मैं यही चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं घर को क्लीन करते हुए, तब भी आपको लगता है यार मेरा घर इतना साफ़ नहीं है, मुझे वो वाइब्स नहीं आ रही हैं घर में से जो एक साफ़ घर में से आनी चाहिए। सिर्फ बाहर बाहर से घर को साफ़ कर देना, विंडो साफ़ कर दिया, सोफ़ा साफ़ कर दिया, डस्टिंग कर दी, this is not cleaning. Cleaning अगर आपने अपना मेंटल पीस अगर आपने अपना रखना है ना, आपको घर अंदर से जो चीज़ें अंदर घुसी हुई हैं घर में, आपको वहाँ घुस के उसको साफ़ करना पड़ेगा, तब जाके आपके घर में पॉजिटिव एनर्जीज आती हैं। और इस दिवाली अगर आपने ये कर लिया ना तो आप देखिए आपके घर में कितनी ज़्यादा उन्नति आती है। जैसे जैसे आप ये करते जाएंगे आपका kitchen भी organize होता जाएगा, आपका घर organize होता जाएगा। आपको इतने home hacks की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिकॉज आपके पास ऑलरेडी लिमिटेड सामान होगा जिसको आप टेक केयर कर सकते हो, जिसको आप मैनेज कर सकते हो, आपके लिए ओवरवेलमिंग नहीं रहेगा। इसका अगर आपको पार्ट टू चाहिए ना तो मुझे बताना, मैं आपको बताऊँगी कि भाई मैंने क्या क्या चीज़ें एक्चुअली अपने घर से Declutter करी हैं जिन्होंने भाई बस स्पेस लिया हुआ था एंड मेरा काम बढ़ाया हुआ था literally. I was shocked to see कि मेरा घर किस तरीके से ऐसे खाली हुआ है। एक चीज़ और, आप डी आई वाई वीडियोस तो देखते होंगे यूट्यूब पे, मैं भी देखती हूँ यूट्यूब पे D I Y videos, but एक चीज़ है, किसी भी टूटी हुई चीज़ से डी आई वाई नहीं बना के रखना है। अगर आपके घर में कोई कप टूट गया है, आपके घर में कोई शीशा टूट गया है, कोई ग्लास बॉटल टूट गई है, ये नहीं कि आप उसका डी आई वाई बना दो। टूटी हुई चीज़ को आपको रीवैम्प करके अपने घर में नहीं रखना है। वो टूटी हुई चीज़ should be out of your house, क्योंकि वो जो टूटी हुई चीज़ है ना, वो वैसी एनर्जीज लेके आएगा जो आपके घर को बरकत नहीं देगा बेसिकली। अब मैं आपको बताती हूँ भाई, अगर आप Declutter नहीं करते हो अपने घर को तो आपके घर में क्या क्या चीज़ें होती हैं। सबसे पहले जो मैंने आपको बताया भाई, फाइनेंशियल इश्यूज़ आते हैं, ठीक है। आपके घर में बीमारियां आ सकती हैं, आपके घर में नेगेटिव वाइब्रेशंस हो सकती हैं, आपके घर में जो भी नॉट सो हैप्पी चीज़ होती है वो हो सकती है, राइट। फाइनेंशियल इश्यूज़ आ सकते हैं, आपके बच्चों की स्टडीज़ डिस्टर्ब हो सकती हैं, उनकी हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, आपकी हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, आपके घर वालों की हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है। यू नेवर नो किसके साथ क्या इशू आ जाए। सो घर को अंदर से Declutter करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि हम लोग निगलेक्ट करते हैं। ये चीज़ हम बहुत ज़्यादा निगलेक्ट करते हैं, हम बस ऊपर ऊपर से सफाई कर देते हैं, हमारा घर साफ़ है। ऊपर से सफाई करना इज़ नॉट घर को साफ़ करना, <laughs> अंदर से साफ़ करना चाहिए। टूटी हुई कोई चीज़ नहीं रखनी, रुकी हुई कोई चीज़ नहीं रखनी। स्पेसिफिकली इलेक्ट्रिकल की जो चीज़ें हैं वो तो आपको बिल्कुल नहीं रखनी। तारे रखनी है आपने तो उनको अच्छे से रैप करके एक जगह रखना है। एक बॉटल बना लो, एक जार बना लो जिसके अंदर आप सारी तारें डाल दो। गुच्छा बन के नहीं रहनी चाहिए बेसिकली। जब वो गुच्छा बन जाती है ना, इट मीन्स कि वो घर में कलह लेके आती हैं, घर में झगड़े लेके आती हैं। अब कोई भी चीज़ उलझी हुई है तो उलझी हुई क्या होती है, झगड़ा ही होता है, राइट। सो आपको सब चीज़ें सुलझा के और अपनी जगह रखनी है। अगर आपके घर में किसी चीज़ की कोई जगह नहीं है, it means that is in excess in your home. आपको अपने घर से उसको बाहर निकालना है। सिंपल सी चीज़ें हैं। अब आप ये चीज़ें फॉलो कीजिए और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप इनमें से कोई चीज़ फॉलो करते हो तो क्या करते हो, वो भी कमेंट करके बताओ। Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो जाके Instagram पे फॉलो कर लीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। इस मंथ में आपके पास हफ्ते में दो वीडियोज़ आने वाली हैं डेफिनेटली। थर्सडे को तो वीडियो आएगी आएगी, ट्यूसडे एंड सैटरडे शॉर्ट्स आते हैं। Most probably by Monday I guess I will be posting one more additional video जो कि क्लीनिंग पे होने वाली है, दिवाली क्लीनिंग पे होने वाली है। So you are going to enjoy it and आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। अपने घर को Declutter करने के लिए और organize करने के लिए आप क्या स्टेप्स फॉलो करते हो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड Instagram पे फॉलो कर लो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखना। Always remember you are the power house of your house, so उस पावर को डिमिनिश मत होने देना। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखना।